मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने YouTube channel पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ।
आइए प्यारे बच्चों, आज हम ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक का अध्ययन शुरू करते हैं। इस नाटक के अध्ययन से पूर्व इसे सरल और सहज बनाने के लिए हमें इसकी भूमिका को समझना होगा, जो इस प्रकार है। ध्रुवस्वामिनी नाटक छायावादी साहित्यकार जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, जो 1933 में प्रकाशित हुआ। यह भारतीय इतिहास के स्वर्ण युग गुप्त काल की पृष्ठभूमि को लेकर रचा गया। इसमें पुरुष सत्तात्मक समाज के शोषण के विरुद्ध नारी के विद्रोह द्वारा उसके अस्तित्व, अस्मिता, अधिकार, अनुचित विवाह से मोक्ष तथा पुनर्लगन की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया गया है। यहाँ समुद्रगुप्त की मृत्यु से लेकर चंद्रगुप्त के राजा बनने तक के समय के घटनाक्रम को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पात्र सूची: ध्रुवस्वामिनी, मंदाकिनी, कोमा, चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शिखर स्वामी, पुरोहित, शकराज, खिंगिल, मिहिरदेव, सामंत कुमार, शक सामंत, प्रतिहारी, प्रहरी, दासी, कुबड़ा, बोना, हिजड़ा, नर्तकियां। प्रथम अंक इस प्रकार है। स्मरणीय बिंदु नंबर एक, प्रथम अंक का आरंभ पर्वतीय प्रदेश में रामगुप्त के युद्ध शिविर में ध्रुवस्वामिनी के प्रवेश से होता है। नंबर दो, यह विजय अभियान केवल बहाना है। वास्तव में ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति भावों का पता लगाना है। नंबर तीन, इस कार्य के लिए रामगुप्त ने अपनी बहन मंदाकिनी को दासी के रूप में नियुक्त किया है, जो अपने उद्देश्य में सफल होती है। अर्थात वो ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति कोमल भाव हैं, यह जान लेती है। नंबर चार, अयोग्य, कमजोर तथा विलासी रामगुप्त महामंत्री शिखर स्वामी के षड्यंत्र द्वारा गुप्त साम्राज्य तथा ध्रुवस्वामिनी दोनों को प्राप्त करता है, इसलिए हमेशा सशंकित रहता है, सशंकित डरा हुआ। नंबर पाँच, रामगुप्त की अयोग्यता को जानकर शकराज उसे घेर कर युद्ध के लिए ललकारता है। नंबर छह, रस विलास में डूबा रामगुप्त कोई उत्तर नहीं देता तो शकराज दो शर्तों के साथ संधि प्रस्ताव भिजवाता है अथवा भेज देता है। नंबर सात, शर्त के अनुसार ध्रुवस्वामिनी अपने लिए तथा गुप्त सामंतों की पत्नियां शक सरदारों के लिए मांगी जाती हैं। नंबर आठ, गुप्त वंशीय प्रतिष्ठा के विरुद्ध रामगुप्त संधि की शर्त स्वीकार कर लेता है। नंबर नौ, ध्रुवस्वामिनी अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए रामगुप्त से प्रार्थना करती है, मगर वह इसके लिए तैयार नहीं होता। नंबर दस, शिखर स्वामी कहता है कि राज्य और राजा की रक्षा हर वस्तु देकर होनी चाहिए। नंबर ग्यारह, असहाय ध्रुवस्वामिनी सम्मान की रक्षा के लिए आत्महत्या को तत्पर होती है। उसी समय चंद्रगुप्त आकर उसे बचा लेता है। नंबर बारह, चंद्रगुप्त स्वयं ध्रुवस्वामिनी के रूप में सामंत कुमारों को साथ लेकर शकराज से इस अपमानजनक शर्त का बदला लेना चाहता है, मगर ध्रुवस्वामिनी उसे ऐसा करने से रोकती है। नंबर तेरह, अंत में चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी व सामंत कुमारों को लेकर शकराज के पास जाता है। नंबर चौदह, चंद्रगुप्त की बहन मंदाकिनी के ओजस्वी गीत के साथ सब प्रस्थान करते हैं और पर्दा गिरता है। आइए प्यारे बच्चों, अब हम इस नाटक के पदों की व्याख्या कर उसे समझने की कोशिश करते हैं।
पद संख्या बयालीस, बोना, झूठ, युद्ध के डर से पुरुष होकर भी स्त्री बन गया है। हिजड़ा, मैं तो पहले ही कह चुकी हूं कि मैं युद्ध नहीं जानती।
बोना, तुम नल कुबर की स्त्री हो ना, तो अपनी विजय का उपहार समझकर मैं तुम्हारा हरण कर लूँगा। लोगों की ओर देखकर उसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ, ठीक होगा ना, कदाचित यह धर्म के विरुद्ध न होगा। रामगुप्त ठठाकर हंसता है। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियाँ छायावादी साहित्यकार श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित ध्रुवस्वामिनी नाटक के प्रथम अंक से ली गई है। संदर्भ, यहाँ उस घटना का वर्णन है जब शकराज के द्वारा घिरे जाने पर संधि प्रस्ताव की शर्त के विषय में बात करने के लिए शिखर स्वामी और रामगुप्त ध्रुवस्वामिनी के कमरे में पहुँचते हैं, उसके कक्ष में आते हैं। तो वहाँ पर बोना, हिजड़ा और कुबड़ा दिग्विजय का नाटक खेल रहे हैं, जिसे देखकर रामगुप्त उस नाटक में खो जाता है। यहाँ उसी घटना का वर्णन करते हुए नाटककार लिखते हैं कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ साथ साथ। बोना, झूठ, युद्ध के डर से पुरुष होकर भी स्त्री बन गया है। यहाँ जब हिजड़ा बोने को कुबड़ पर लात मारने से मना करते हुए कहता है कि मैं नल कुबर की बहू हूँ और इसके कुबड़ पर बैठी हुई हूँ, तुम ऐसा नहीं कर सकते हो। तब बोना कहता है कि झूठ, यह पूरी तरह से झूठ है। तुम युद्ध में सामना करने से बचने के लिए पुरुष होकर भी स्त्री बन गए हो। अर्थात यहाँ पर इस हिजड़े और बोने के माध्यम से रामगुप्त के चरित्र पर कटाक्ष किया गया है। हिजड़ा, मैं तो पहले ही कह चुकी हूं कि मैं युद्ध नहीं जानती। कि हिजड़ा कहने लगा कि मैं तो पहले ही आपको कह चुकी हूं मुझे युद्ध करना नहीं आता है, तो मैं भला युद्ध कैसे करूँगी। बोना, तुम नल कुबर की स्त्री हो ना, कि तुम नल कुबर की ही पत्नी हो ना, तो फिर तुम मुझसे युद्ध मत करो। मैं बिना युद्ध करे अपनी जीत की घोषणा करता हूँ और इस जीत का उपहार समझकर मैं तुम्हारा अपहरण कर लूँगा, तुम्हें अपने साथ ले जाऊँगा। और फिर वह वहाँ उपस्थित सबकी ओर देखते हुए, लोगों की ओर देखकर उसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ कि तब बोना उस हिजड़े का हाथ पकड़कर खींचता है और वहाँ उपस्थित सभी लोगों की ओर देखकर हंसने लगता है। ठीक होगा ना कि यह मेरा कार्य ठीक ही है ना?
कदाचित कहीं यह धर्म के विरुद्ध ना हो कि धर्म के विरुद्ध यह आचरण नहीं होना चाहिए। रामगुप्त ठहाका लगाकर हंसता है। आइए प्यारे बच्चों, हम इस पद की व्याख्या एक बार फिर करते हैं। यहाँ बोना जब लात मारकर कुबड़े के कुबड़ को ठीक करने की बात करता है तो हिजड़ा कहता है कि मैं नल कुबर की बहू हूं और इस पर बैठी हुई हूं, तुम लात मारने की गलती मत करना। तो बोना उत्तर देते हुए कहता है, झूठ है, तुम स्त्री नहीं हो, तुम युद्ध के डर से स्त्री बनी हुई हो, वास्तव में तुम पुरुष हो और पुरुष होने के नाते तुम्हारा दायित्व है मुझसे युद्ध करो। तब हिजड़ा कहता है कि मैं तो पहले ही कह चुकी हूं कि मैं स्त्री हूं और मुझे युद्ध करना नहीं आता है। तब बोना कहता है, तुम नल कुबर की स्त्री हो ना, कि तुम नल कुबर की पत्नी हो ना, तो मैं अपनी जीत की घोषणा करते हुए तुम्हें अपनी जीत की भेंट समझकर तुम्हारा अपहरण कर लूंगा, तुम्हें अपने साथ छीन कर ले जाऊंगा। तब बोना हिजड़े का हाथ पकड़कर खींचने लगता है और वह लोगों की ओर देखकर इस प्रकार चलता है मानो उसने जीत हासिल कर ली हो। और फिर वह पूछता है कि मेरा यह कार्य ठीक ही है ना, कहीं यह कार्य धर्म के विरुद्ध नहीं होना चाहिए। तब रामगुप्त ठहाका लगाकर हंसने लगता है। अर्थात नाटककार ने यहाँ इस नाटक के माध्यम से गुप्त साम्राज्य में उत्पन्न राजनीतिक स्थिति में सम्राट रामगुप्त के द्वारा किए जाने वाले आचरण पर कटाक्ष किया है। भावार्थ, यहाँ नाटककार रामगुप्त के चरित्र पर कटाक्ष करते हुए इस नाटक का संयोजन करते हैं। विशेष, यहाँ रामगुप्त की विलास प्रियता और स्थिति से पलायनवादी दृष्टिकोण अपनाने के भाव पर व्यंग कर रहे हैं। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। पद संख्या 43। ध्रुवस्वामिनी क्रोध से कड़क कर, निकलो, अभी निकलो, यहां ऐसी निर्लज्जता का नाटक मैं नहीं देखना चाहती। शिखर स्वामी की ओर भी सक्रोध देखती है। शिखर के संकेत करने पर वे भाग जाते हैं।
प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। यहाँ नाटककार उस घटना का उल्लेख करते हैं जब कुबड़ा, बोना और हिजड़ा दिग्विजय का नाटक खेलते हैं और अंत में बोना हिजड़े को नल कुबर की वधु कहकर उसका अपहरण करने का दृश्य बनाता है। तो इसे देखकर जब रामगुप्त हंसता है तो ध्रुवस्वामिनी को इस बेशर्मी के नाटक को देखकर हंसने की घटना से क्रोध उत्पन्न हो जाता है और वो क्रोध में कहती है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ। यहाँ ध्रुवस्वामिनी जब बोने के द्वारा स्त्री के प्रति इस प्रकार की निर्लजता, बेशर्मी के व्यवहार को देखती है तो वह अत्यंत क्रोधित हो जाती है और क्रोध में उत्तेजित होकर कहती है कि निकलो, अभी निकलो, कि तुम यहाँ से चले जाओ, तुरंत चले जाओ, मुझे इस प्रकार की बेशर्मी का नाटक देखना अच्छा नहीं लगता। फिर वह शिखर स्वामी की ओर भी क्रोध से देखती है, क्योंकि वह भी उस नाटक को देखने में मशगूल हो गए, व्यस्त हो गए, खो गए। संभवतः यह नाटक शिखर स्वामी के द्वारा ही करने का आदेश मिला हो, ताकि ध्रुवस्वामिनी की मानसिकता को बदलने के लिए भूमिका तैयार की जा सके। कर शिखर स्वामी के षड्यंत्रकारी स्वभाव को समझकर उस पर क्रोधित होती है। तब शिखर उन तीनों को वहाँ से जाने का इशारा करते हैं और वह तीनों भाग जाते हैं। आइए प्यारे बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ जब बोना, हिजड़ा और कुबड़ा ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में दिग्विजय का नाटक खेलते हैं और बोना अंत में हिजड़े का हाथ पकड़कर स्त्री के अपहरण का नाटक करता है, तो इस दृश्य को देखकर रामगुप्त प्रसन्न हो जाते हैं, मगर स्त्री के साथ होने वाली इस बेशर्मी को, इस निर्लज्जता, इस बेशर्मी को देखकर अत्यंत क्रोधित होती है और क्रोध में उत्तेजित होकर उन्हें वहाँ से भाग जाने का आदेश देते हुए कहती है, निकलो, भाग जाओ, तुरंत यहाँ से चले जाओ, मुझे इस प्रकार की बेशर्मी का, निर्लज्जता माने होता है बेशर्मी, बेहयाई, शर्म से रहित, कि इस प्रकार की बेशर्मी का नाटक देखना अच्छा नहीं लगता। ऐसा लगता है संभवतः शिखर स्वामी ने ध्रुवस्वामिनी की मानसिकता को तैयार करने के लिए इन तीनों को इस प्रकार के नाटक खेलने का आदेश दिया हो कि शिखर स्वामी जो इस नाटक को देखने में आनंद प्राप्त कर रहा था, उसे भी ध्रुवस्वामिनी अत्यंत क्रोध के साथ देखती है। और तब शिखर स्वामी उन तीनों को इशारा करते हैं कि वो यहाँ से चले जाएँ, तब वो तीनों वहाँ से चले जाते हैं। भावार्थ, संभवतः नाटककार ने ध्रुवस्वामिनी के मन में शकराज के पास जाने की भूमिका को तैयार करने के लिए यह नाटक खेलने के लिए तीनों को ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में भेजा हो। विशेष, यहाँ ध्रुवस्वामिनी के अभिमान से भरे हुए व्यक्तित्व का उल्लेख किया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है। तत्सम प्रधान शब्दावली ने विषय को गंभीरता दी है। अभिधा शब्द शक्ति है। वीर रस ओज गुण है। संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या चवालीस, रामगुप्त। अरे ओ दिग्विजयी, सुन तो, उठकर ताली पीटता हुआ हंसने लगता है। ध्रुवस्वामिनी क्षोभ और घृणा से मुँह फेर लेती है। शिखर स्वामी के संकेत से दासी मदिरा का पात्र ले आती है। उसे देखकर प्रसन्नता से आँखें फाड़कर शिखर की ओर अपना हाथ बढ़ा देता है। अमात्य, आज ही महादेवी के पास मैं आया और आप भी पहुँच गए। यह एक विलक्षण घटना है, है न? पात्र लेकर पीता है। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ उस घटना का उल्लेख है जिसमें शिखर स्वामी और रामगुप्त दोनों गुप्त साम्राज्य पर छाए हुए संकट के बादलों के विषय में बताकर सहानुभूतिपूर्ण उनके सहयोग के लिए उन्हें तैयार करने के लिए पहुँचे हैं। और वहाँ का दृश्य प्रस्तुत करते हुए नाटककार लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार। जब ध्रुवस्वामिनी के क्रोध के कारण शिखर स्वामी के संकेत से बोना, हिजड़ा और कुबड़ा उस कक्ष से जाने लगते हैं तो रामगुप्त उस बोने को आवाज़ लगाते हुए कहते हैं, अरे ओ दिग्विजयी, अरे ओ दसों दिशाओं को जीतने वाले, इस संपूर्ण पृथ्वी को जीतने वाले, जरा मेरी बात तो सुनता जा। और फिर वह उठकर ताली बजाने लगता है और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। ध्रुवस्वामिनी रामगुप्त के इस आचरण को देखकर
अत्यंत आक्रोश से भर जाती है और उससे नफरत करते हुए मुँह फेर लेती है कि ऐसा अयोग्य, कायर, निर्लज, लापरवाह और विलासी महाराज जिस साम्राज्य को संभाले हुए हो, उसका कभी भला नहीं हो सकता। शिखर स्वामी के संकेत से दासी मदिरा का पात्र ले आती है। शिखर स्वामी वहाँ उपस्थित दासी को शराब और शराब का प्याला लाने का इशारा करते हैं और वह उसे लेकर आ जाती है। उसे देखकर प्रसन्नता से आँखें फाड़कर शिखर की ओर अपना हाथ बढ़ा देता है। जब रामगुप्त शराब और शराब के प्याले को देखता है तो वह शिखर स्वामी पर अत्यंत प्रसन्न हो जाता है और भावना से भरकर वह उनकी ओर अपने हाथ बढ़ा देता है। मानो वह उसे धन्यवाद कर रहा हो, आभार जता रहा हो। और तब वह शिखर स्वामी से कहता है, अमात्य, आज ही महादेवी के पास मैं आया कि हे महामंत्री, मैं भी आज महारानी से मिलने आया हूँ। आप भी पहुँच गए और आप भी मेरे साथ साथ आ गए। यह विलक्षण अद्भुत घटना है ना है ना? कि यह तो बड़ी अद्भुत घटना हुई कि मैं और तुम दोनों एक साथ महारानी के पास पहुँचे। यह बड़ी विचित्र बात है, यह बड़ा अद्भुत संजोग है। मैं ठीक कहता हूँ ना? और फिर वो शराब का प्याला लेकर शराब पीने लगता है। कहने का भाव यह है कि रामगुप्त और शिखर स्वामी जो योजना बनाकर ध्रुव स्वामिनी के कक्ष में पहुँचे हैं, वहाँ पहुंचकर इस अद्भुत संजोग का नाटक करते हैं, ध्रुव स्वामिनी को भरमाने की कोशिश करते हैं। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। जब ध्रुव स्वामिनी के क्रोध करने पर शिखर स्वामी के इशारे से वो तीनों उस कक्ष से निकलने लगते हैं, तो रामगुप्त बोने को पुकारते हुए कहता है कि अरे दसों दिशाओं को जीतने वाले वामन वीर, जरा मेरी बात तो सुनता जा। तब वह उठकर ताली बजाने लगता है और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। रामगुप्त के इस आचरण को देखकर ध्रुव स्वामिनी उसकी दुष्चरित्रता के कारण अत्यधिक क्रोधित हो जाती है और नफरत से मुँह फेर लेती है। तब शिखर स्वामी वहाँ उपस्थित दासी को शराब और शराब का प्याला लाने का इशारा करते हैं और वह
मदिरा लेकर, शराब लेकर वहाँ पहुँच जाती है। जब दासी के हाथ में वो मदिरा को देखता है तो रामगुप्त प्रसन्नता से पागल हो जाता है और ध्रुवस्वामिनी व दासी की उपस्थिति का लिहाज किए बिना, शर्म रखे बिना वह भाव विभोर होकर महामंत्री की ओर दोनों हाथ इस प्रकार बढ़ा देता है, मानो उन्हें गले लगाने के लिए बेचैन हो, उसका आभार जता रहा हो। और फिर वह शिखर स्वामी से कहता है, हे महामंत्री, आज ही मैं महारानी से मिलने के लिए आया हूँ और आप भी आज ही आ गए। यह तो बड़ी विचित्र, अद्भुत घटना हुई। यह बड़ा अद्भुत संजोग है। मैं ठीक कहता हूँ ना? और फिर वह दासी के हाथ से शराब का प्याला लेकर शराब पीने लगता है। नाटककार के कहने का भाव यह है कि जो शिखर स्वामी और रामगुप्त योजना के अनुसार ध्रुव स्वामिनी के कक्ष में पहुँचे हैं, वो वहाँ इसे अद्भुत संजोग दर्शाकर ध्रुव स्वामिनी को भरमाने की कोशिश कर रहे हैं। भावार्थ, नाटककार के कहने का भाव यह है कि रामगुप्त व शिखर स्वामी दोनों ही कपट का आचरण धारण करने वाले व्यक्तित्व हैं और उसी कपट के आचरण से ध्रुव स्वामिनी को बहलाने की कोशिश कर रहे हैं। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, लक्षणा शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संबोधन शैली और अनुभूति परक बिंब का सुंदर प्रयोग हुआ है। पद संख्या 45 शिखर स्वामी, देव, मैं अभी एक आवश्यक कार्य से आया हूँ। रामगुप्त, ओह, मैं तो भूल ही गया था। वह बर्बर शकराज क्या चाहता है? मैं आक्रमण न करूँ, इतना ही तो जाने दो, युद्ध कोई अच्छी बात नहीं है। शिखर स्वामी, वह और भी कुछ चाहता है। रामगुप्त, क्या कुछ सहायता भी मांग रहा है? शिखर स्वामी सिर झुकाकर गंभीरता से, नहीं देव, वह बहुत ही असंगत और अशिष्ट याचना कर रहा है। रामगुप्त, क्या कुछ कहो भी? प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ रामगुप्त व शिखर स्वामी ध्रुव स्वामिनी के कक्ष में जाकर गुप्त साम्राज्य पर आई वर्तमान राजनीतिक और युद्ध संबंधी परिस्थितियों पर वह इस प्रकार नाटकीय अंदाज में बातचीत करते हैं, मानो उन्हें इसके विषय में पहले कोई जानकारी ही ना हो, ताकि ध्रुव स्वामिनी के मनोभावों को वो जान सके। उसी घटना को दर्शाते हुए नाटककार लिखते हैं कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार। यहाँ जब रामगुप्त अपने साथ साथ शिखर स्वामी का ध्रुव स्वामिनी के कक्ष में उपस्थित होना एक अद्भुत संजोग का कारण बताते हैं, तब शिखर स्वामी रामगुप्त से कहता है, देव, मैं अभी एक आवश्यक कार्य से आया हूँ कि महाराज, मैं एक ज़रूरी काम से बातचीत करने के लिए यहाँ पहुँचा हूँ। तब रामगुप्त अनजान होने का नाटक करते हुए कहता है कि, ओह, मैं तो भूल ही गया कि मैं तो यहाँ आकर भूल गया कि आज गुप्त साम्राज्य पर किस प्रकार की राजनैतिक और युद्ध संबंधी स्थिति बनी हुई है। वह बर्बर शकराज क्या चाहता है कि वह हिंसक, वह पाश्विक प्रवृत्तियों वाला शकराज हमसे क्या चाहता है? यही चाहता होगा ना कि मैं उस पर आक्रमण ना करूँ। इतना ही तो चलो मैं उसे छोड़ता हूँ, मैं उससे युद्ध नहीं करूँगा। और युद्ध करना तो वैसे भी कोई अच्छा काम नहीं है। क्यों? बेकार ही, व्यर्थ ही जन धन की हानि की जाए, हिंसा का खेल खेला जाए शिखर स्वामी। वह और भी कुछ चाहता है कि वह आप उस पर आक्रमण ना करें, इसके अतिरिक्त उसकी इच्छा कुछ और भी है। रामगुप्त, क्या कुछ सहायता भी मांग रहा है? क्या उसे मुझसे किसी प्रकार के सहयोग की आशा है? वह मुझसे कुछ और चाहता है? शिखर स्वामी सिर झुकाकर गंभीरता से कि वह गंभीरता और शर्म का नाटक करते हुए, अभिनय करते हुए कहता है, नहीं महाराज, वह बहुत ही असंगत और अशिष्ट याचना कर रहा है कि वह अर्थात शकराज असंगत जो सही नहीं है, अनुचित, अशिष्ट शिष्टाचार के विरुद्ध, शालीनता के विरुद्ध, मानवीय आचरण के विरुद्ध, सम्मान के विरुद्ध कि नहीं महाराज, वह एक अत्यंत अनुचित और शालीनता से रहित, शर्म से रहित एक और प्रार्थना कर रहा है, कुछ और चाह रहा है। रामगुप्त, वह क्या चाहता है? कुछ बताओ तो सही। आइए प्यारे बच्चों, हम एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ जब रामगुप्त अपने और शिखर स्वामी के ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में पहुँचने को अद्भुत संजोग मानता है,
या संजोग मानने का नाटक करता है। तब शिखर स्वामी कहते हैं, महाराज, मैं यहाँ एक जरूरी बात करने के लिए आया हुआ हूं। रामगुप्त, ओह, अरे मैं तो भूल ही गया कि मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा कि वह पाश्विक प्रवृत्ति वाला हिंसक शकराज हमसे क्या चाहता है। वह यही चाहता है ना कि मैं उस पर आक्रमण ना करूं। वह मेरी वीरता से, मेरी युद्ध प्रियता से, मेरे युद्ध कौशल से डर चुका है। चलो मैं उसे छोड़ता हूं, मैं उससे युद्ध नहीं करूंगा। और युद्ध करना कोई अच्छी बात भी नहीं है। क्यों व्यर्थ ही खून की नदियां बहाई जाएं, जन धन की हानि की जाए और हिंसा फैलाई जाए। शिखर स्वामी, वह और भी कुछ चाहता है कि महाराज आप उस पर आक्रमण ना करें। इसके साथ साथ वो आपसे कुछ और भी मांग रहा है। रामगुप्त, क्या कुछ सहायता भी मांग रहा है? क्या उसे मुझसे किसी प्रकार की सहायता की जरूरत है? शिखर स्वामी सिर झुकाकर बड़े गंभीर स्वर में, अर्थात वह शालीनता का नाटक करते हुए कहता है, नहीं महाराज, वह हमसे जो प्रार्थना कर रहा है, जो चाहता है, वह उसकी बड़ी ही अनुचित और शिष्टाचार के विरुद्ध मांग है, मानव समाज के धर्म के विरुद्ध मांग है। तब रामगुप्त अनजान बनकर कहता है, क्या चाहता है वो मुझसे, कुछ बताओ तो सही। अर्थात कहने का भाव यह है कि शिखर स्वामी और रामगुप्त दोनों अपनी योजना के अनुसार कपट का आचरण अपनाए हुए हैं और ध्रुवस्वामिनी के सामने अनजान होने का नाटक खेल रहे हैं ताकि ध्रुवस्वामिनी के मनोदशा अथवा मन के भावों को जाना जा सके। भावार्थ, नाटककार के कहने का भाव यह है कि शिखर स्वामी और रामगुप्त दोनों कपटाचारी हैं, झूठ का नाटक खेलने वाले लोग हैं और वो अपने षड्यंत्र के माध्यम से ध्रुवस्वामिनी को शकराज के पास जाने के लिए भूमिका बना रहे हैं। विशेष, यहाँ ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में उपस्थित रामगुप्त और शिखर स्वामी के अभिनय के माध्यम से उनके षड्यंत्रकारी चरित्र को उभारा गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है।
तत्सम प्रधान शब्दावली का प्रयोग है, प्रसाद गुण है, व्यंजना शब्द शक्ति है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब है। पद संख्या छियालीस, शिखर स्वामी, क्षमा हो महाराज, दूत तो अबध्य होता है, इसलिए उसका संदेश सुनना ही पड़ा। वह कहता था कि शकराज से महादेवी ध्रुवस्वामिनी का रुककर ध्रुवस्वामिनी की ओर देखने लगता है। ध्रुवस्वामिनी सिर हिलाकर कहने की आज्ञा देती है। विवाह संबंध स्थिर हो चुका था। बीच में ही आर्य समुद्रगुप्त की विजय यात्रा में महादेवी के पिताजी ने उपहार में उन्हें गुप्त कुल में भेज दिया, इसलिए महादेवी को वह प्रसंग पूर्ववत। संदर्भ, यहाँ शिखर स्वामी और रामगुप्त ध्रुवस्वामिनी के कक्ष में शकराज के संधि प्रस्ताव पर इस प्रकार बातचीत कर रहे हैं मानो उन्हें इसके विषय में पहले कोई जानकारी ही ना हो, और वो इस कपट के आचरण के माध्यम से ध्रुवस्वामिनी के समक्ष भूमिका तैयार कर रहे हैं। यहाँ नाटककार उसी दृश्य का वर्णन करते हुए लिखते हैं कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार। शिखर स्वामी रामगुप्त के यह पूछने पर कि शकराज हमसे क्या चाहता है, तो वह बड़ी गंभीरता के साथ शालीनता का नाटक करते हुए कहता है कि महाराज मुझे माफ करें। क्यों माफ करें? क्योंकि मैंने शकराज के इस प्रस्ताव को सुन लिया। और क्यों सुना उसका उत्तर देते हुए कहता है, दूत तो अबध्य होता है कि दूत का वध करना उचित नहीं होता है, कि राजनीति और कूटनीति के अनुसार किसी भी दूत के साथ कोई भी ऐसा कार्य नहीं हो सकता जो आपत्तिजनक हो, अर्थात न उसे कारागार में डाला जा सकता है और न ही उसका वध संभव है। अतः जो संदेश वो लेकर आया था वो सुनना हमारी विवशता बन गई, मजबूरी बन गई। वह कहता था कि शकराज से महादेवी ध्रुवस्वामिनी का कि दूत ने हमें कहा है कि शकराज और महादेवी ध्रुवस्वामिनी का बात बीच में शालीनता का परिचय देते हुए छोड़ देता है कि ध्रुवस्वामिनी को यदि कोई आपत्ति है तो वो इस बात को यहीं रोक देगी। रुककर ध्रुवस्वामिनी की ओर देखने लगता है कि बात को बीच में अधूरा छोड़ ध्रुवस्वामिनी से इजाजत पाने के लिए उनकी ओर देखने लगता है। तब ध्रुवस्वामिनी सिर हिलाकर बात पूरी करने की आज्ञा देती है, आदेश देती है। विवाह संबंध स्थिर हो चुका था कि दूत ने बताया है कि शकराज और महादेवी ध्रुवस्वामिनी का विवाह संबंध स्थापित किया जा चुका था, अर्थात उन दोनों का विवाह करना निश्चित हो चुका था। परंतु इसी दौरान कि इसी समय आर्य समुद्रगुप्त जो दिग्विजय के लिए निकले थे, उनके प्रभाव में आकर ध्रुवस्वामिनी के पिता ने महारानी को गुप्त साम्राज्य में भेंट के रूप में दे दिया। इसलिए वह महादेवी पर, महारानी पर अपना पहला हक मानता है और उसी हक के अनुसार अपने लिए ध्रुवस्वामिनी की मांग कर रहा है, महारानी की मांग कर रहा है। कहने का भाव यह है कि शकराज ने, कहने का भाव यह है कि शिखर स्वामी रामगुप्त के समक्ष ध्रुवस्वामिनी को शकराज को सौंप देने के लिए भूमिका तैयार करते हुए कहता है कि शकराज से पहले ध्रुवस्वामिनी का विवाह निश्चित हो चुका था, जो आर्य समुद्रगुप्त के दिग्विजय अभियान के कारण टूट गया। इसी को आधार बनाकर वह ध्रुवस्वामिनी की मांग कर रहा है। भावार्थ, कहने का भाव यह है कि शिखर स्वामी इस नाटक के माध्यम से ध्रुवस्वामिनी को शकराज के पास भेजने की भूमिका तैयार कर रहा है। विशेष, यहाँ शिखर स्वामी और रामगुप्त के षड्यंत्रकारी स्वभाव को उद्घाटित किया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, प्रसाद गुण है, व्यंजना शब्द शक्ति है, संवादात्मक शैली और अनुभूति परक बिंब का सुंदर सटीक प्रयोग हुआ है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो, इसी शुभकामना के साथ धन्यवाद, आभार।